दोस्तों, NVIDIA की RTX 3000 सीरीज के बारे में तो आपको मालूम ही होगा इसकी काफी जादा हाइप है और 17 सितंबर को ये ऑनलाइन अवलेबल था परचेस के लिए जहां पर ये सिर्फ कुछ मिंटों में ही, मात तीन मिनिट के अंदर ये साफ कर दिये गए थे, दरसल यहां पर कहा जा रहा है कि BOTS लगाए गए थे, इन सभी कार्ट को परचेस करने के लिए, जहां पर इका दुका यूजर को ये मिला होगा, बाकी सारे ब्लैक करने वालों ने परचेस कर लिए थे, ये कार्ट जहां पर इनको जब eBay पे बेचा जा रहा था, तो eBay पे एक जगे तो ये भी देखा गया है कि ये सतर हजार यूजर के अंदर भी बेक रहे थे, जहां पर NVIDIA ने माफी मांगी है इस तरीके के लाउंच के लिए कि ये गलती होगा, यहां पर अब हमाए अगली बार से रिव्यू करना होगा, ताकि इस तरीके के ब्लैक करने वालों के हाथ में एक भी का हो जाता है और आप क्लिक करते रह जाते हो कि यार प्रोडेक्ट गया तो गया काम है, तो बिल्गुल तयार था उसको खरीदने के लिए, लेकिन ये ब्लैक करने वाले लोग फट से खरीद लेते हैं, कुछी सेकंड में जिसके बाद में ये ओवर प्राइस करके उसको बेच बेचना पड़ेगा, यहां पर कई जगे ऐसा भी देखा गया कि 14,000, 15,000, 16,000, मतलब एक 699,000 यूएस डॉलर का कार्ट, 14,000 यूएस डॉलर में भिकरा था, आपने कोई न कोई प्रोड़क्ट तो पर्चेज ही किया होगा, जहां पर आप उस प्रोड़क्ट को सर्च करते ह जहां पर आप उसी प्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट करते होंगे, जिनके अच्छे रिव्यू है और इसी के सास्थ अच्छी रेटिंग मिल रखी है उनको, लेकिन यहां पर मैं आपको बता दू, यूएस के अंदर एक इसी तरीके का ग्रुप पकड़ा गया, जिनका काम ह यही होता था, इस पूरे सर्च इंजिन को मैनिपलेट करना है, और यही लोग अब यूएस के अंदर पकड़े जा चुके हैं, अमाजोन स्टाफ को रिश्वत देते हुए, जहां पर 15 अक्टूबर को अब इनकी सुनवाई होगी, दरसल इनका काम यह होता था, कि यह जो द तो इस तरीके से चीजों को प्रमोट किया करते थे, जहां पर यह पकड़े जा चुके हैं, और अब इन पर केस चलेगा, दोस्तों क्रोना वायरस के शुरुवाती दिरों में आपने एक चीज़ देखे होगी, कि फेस मास्क मार्किट से एकदम से गायब होगे थे, जहां प वो सिचुएशन नहीं है, तो अब जाके आप देखते होंगे, नए नए तरीके के फेस मास्क मार्किट में आ रहे हैं, लेकिन यहां पर एक माइक्रो क्लाइमेट नाम की एक कमपनी है, जुन्होंने एक ऐर वीजन हेलमिट तयार कर दिया, जिसका नाम उन्होंने रखा है, कलिक हेलमिट जिसके अंदर हैपा फिल्टर भी मौझूद है, जो कि कहा जाता है हाई एफिशेंसी पर्टिकुलेट एर फिल्टर जो की काफी ज़दा अच्छा होता है इस तरीके की चीज़ों के लिए और इसी के साथ साथ इसमें लगी जो आगे की फेस शील्ट है, वो आ इसमें बैटरी होगी जो करीबन चार घंटे का बैटरी बैकप आपको दे देगी और फैन चलता रहेगा चार घंटे तक और इसकी कॉस्ट है करीबन 200 यूएस डॉलर तो सस्ता बिलकुल भी नहीं है लेकिन शायद आने वाले वक्त में यह यूज किया जा सकता है लेकिन फ करना चाहेंगे क्योंकि एक तो उनका फेस दिखेगा आगे से और इसी के साथ साथ उनका प्रिकॉशन भी हो जाएगा क्रोना वायरस से बचने का या फिर किसी और ने वायरस जो कि पता नहीं चाहिना तो रिलीज करे जा रहा है नहीं वायरस दोस्तों आपने बहुत सारी काड को यूज किया गया किसी न अपने दादा के काड को यूज कर लिया और उनका पेंशन खतम कर दिया तो इस तरीके की न्यूज तो बहुत सारी सुनी होंगी अब एक और नई न्यूज आ रही है इसी तरीके कि जहां पर ऑनलाइन गेम का नाम सामने नहीं आया लेकिन त 20,000 निकाल के डाल दिये इनहीं गेमों में जिसके बाद में उसके फादर ने उसको एक अजीब तरीके की पनिश्मेंट दिये जहां पर उसको कहा है कि एक से लेकर अब तू 90,000 तक गिंती लिक बैट कर जहां पर उसे 5 दिन तो हो गए है और अभी तक वो शायद 3500 पे ही प सब्सक्राइब जो रखन और सब्सक्राइब किया है तो बेल का इकों सब्सक्राइब किया अब आपको मालूम भी चलाएगा मैंने को वीडियो दाली भी है